मैं वीरेंद्र जी भी मेरे साथ इस डिबेट में जुड़ चुके हैं। वीरेंद्र जी, बहुत शुक्रिया आपका। UTTAR PRADESH के उपचुनाव से आपने क्या महसूस किया कि यूपी की राजनीति में कोई बदलाव आएगा, और दूसरा ये जो परिणाम आए हैं उसका राजनीतिक संदेश क्या है? और इस बीच एक बड़ी खबर जो इसमें दब के रह गई वो थी शिवपाल यादव का अपनी पार्टी में का समाजवादी पार्टी में कंप्लीट विलय।
देखिए, आज का जो सुबह का जब रुझान आया तो लोगों ने ये कहना शुरू किया कि तीनों सीट पे बीजेपी हार रही है, समाजवादी पार्टी की बढ़त हो गई। परिणाम खैर दो एक से रहा, लेकिन बीजेपी के लिए एक बात लोगों ने कही कि कार्यकर्ता का सम्मान हो नहीं पा रहा है, शायद कार्यकर्ता में उत्साह नहीं था, मशीनरी में तो पूरा उत्साह दिखा, लेकिन कार्यकर्ता जब उसकी थाने और तहसील में सुनवाई नहीं हो पा रही है, इस वजह से शायद वो वोट नहीं डलवा पाया। बीजेपी बहुत बड़ी पार्टी है, बहुत बड़ा संगठन है, बूथ लेवल तक मैनेजमेंट है, लेकिन बत्तीस परसेंट वोट पड़ा था रामपुर में, उसमें भी पसीने आ गए और बहुत आखिरी में जीत शुरू हुई। और खतौली में तो संजीव बालियान से लेके गुलाब देवी से लेके कपिल देव अग्रवाल और केंद्र के कई सारे मंत्री और भूपेंद्र चौधरी और धर्मपाल जी, इन सब लोगों का वहाँ इलाका है, लेकिन हार गई वहाँ पर बीजेपी। ये बात कोई मामूली बात नहीं है। इस बात को आज ये बात जरूर कही जा सकती कि आजम खां अब एक इतिहास बनते जा रहे हैं। बीजेपी ने उनको राजनीतिक रूप से हर जगह पर परास्त कर दिया, लेकिन मुलायम की विरासत को बचाने में अखिलेश यादव कामयाब रहे। डिंपल यादव को वो बहुत ज़्यादा वोट से जिता कर लाए, तो साफ है कि सहानुभूति के वोट बहुत ज़्यादा मिले। मैनपुरी में आप अगर समाजवादी पार्टी का वोट बैंक देखें तो मुसलमान और यादव को माना जाता है, लेकिन इसके इतर अन्य जातियों ने भी वोट दिया डिंपल यादव को, तभी इतनी बड़ी जीत हुई। अब दूसरी बात आई कि शिवपाल यादव का क्या रोल था। जसवंत नगर से एक लाख वोट से ज़्यादा की लीड शिवपाल यादव की वजह से मिली। कहते हैं कि वो पूछ लेते बस मिजाज मेरा, कितना आसान था इलाज मेरा। तो पाँच साल में जब उन्होंने पूछा तो उन्होंने आज उसका परिणाम दिया। शिवपाल यादव ने प्रसपा का विलय कर दिया, झंडा लगा लिया। परिवार की खातिर त्याग और बलिदान शिवपाल यादव ने किया और उसका परिणाम मैनपुरी का रिजल्ट है। आगे बहुत सारी चुनौतियां उनके सामने आने वाली हो सकती हैं, लेकिन अखिलेश यादव हो या और समाजवादी पार्टी के नेता, देखिए झटके का एहसास तब होता है जब आप गड्ढे में गाड़ी जाती है, तब झटका लगता है।
जी।
जब डिम्पल का चुनाव आया तब एहसास हुआ कि शिवपाल कितने महत्वपूर्ण हैं। अपने और पराये का जो भेद है वो इस मैनपुरी के चुनाव में शिवपाल यादव के रूप में समाजवादी पार्टी को दिखा। ब्रजेश जी, दो एक से परिणाम सामने हैं, लेकिन UTTAR PRADESH में बीजेपी के लिए एक संकेत है, एक घंटी है कि कार्यकर्ताओं का सम्मान बढ़ाओ। सम्मेलन तो बहुत हो रहा है इनके यहाँ, लेकिन उस सम्मेलन का मजा किसी और को मिल रहा होगा, कार्यकर्ताओं को शायद नहीं मिल पा रहा है। यही वजह है कि यह समस्या आई है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी में अब सुनील बंसल नहीं है जो चुनाव को लड़ते थे और जीतते थे। योगी के करिश्मे से, प्रशासनिक व्यवस्था से आप व्यवस्था दुरुस्त करके कब तक लड़ेंगे? जनता का तो साथ होना चाहिए। और शिवपाल यादव को लोगों ने कहा फुटबॉल हो गए और उनको वो तमाम सारी आलोचनाएं हुई, लेकिन देखिए जीत लाए वो। ये सुखद परिणाम उनको आज अखिलेश यादव को इस बात के लिए सोचने पर मजबूर करता है कि अगर 2022 के चुनाव में शिवपाल यादव साथ होते तो UTTAR PRADESH में उनकी पार्टी की स्थिति कुछ और भी हो सकती थी।
जी।
लेकिन देर से ही सही, चलिए परिवार को उन्होंने एक किया, आज झंडा भी एक कर दिया, एक राजनीतिक दल बना दिया, एक विचारधारा बना दी। अब संघर्ष का रास्ता भी एक उनको करना होगा। समाजवादी पार्टी के एक विधायक गुजरात में भी जीत गया, वहाँ पोरबंदर में कोई कुटियाना विधानसभा में, वो भी बड़ा आश्चर्य की बात है। ब्रजेश जी, धर्म सिंह सैनी खतौली में सभा में शामिल होने के लिए जा रहे थे, आधी रास्ते से लौट आए भाजपा के। महेश शर्मा, लंगड़ा त्यागी, नोएडा कांड, तमाम सारी चीजें वहां पर उठी। देखिए, विक्रम सैनी की हार के पीछे कुछ जातिवादी बयान भी सामने रहे जिसको लोगों ने बुरा माना, लेकिन खतौली में चंद्रशेखर रावण दलितों के वोट का जो सहयोग रोग लोकदल को मिला, उससे भी उनकी जीत में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई उसने। देखिए, इस पूरे चुनाव के हीरो अगर आप कहेंगे तो शिवपाल यादव माने जाएंगे। और जो लोग दिल के सच्चे होते हैं, जिंदगी में उनको उतना ही ज्यादा इम्तिहान भी देना पड़ता है।
जी वीरेंद्र जी।
लेकिन सियासत ये कहती है कि जब तालाब भरता है तब मछलियां चींटियों को खाती हैं, और जब तालाब खाली होता है तब चींटियां इन्हीं मछलियों को खा जाती हैं। यानी कि मौका सबको मिलता है, बस आपको अपनी बारी का इंतजार करना पड़ेगा। तो हर चीज का एक दौर है। बीजेपी ने भी इस देश में बहुत लंबे समय तक इंतजार किया, बहुत संघर्ष किया, तब जाकर वो सत्ता में आई है और आज वो इसीलिए अजेय बनती गई।
हम्म।
ये जरूर है कि उपचुनाव UTTAR PRADEsh में पहले तीन हुए, फिर तीन हुए, एक आध हारी वो, एक हार ये भी खतौली की तो बीजेपी की सीट हार गई, तो उनको मंथन तो करना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी जीत है विपक्ष की।
जी।
और जब आपकी सत्ता है उसके बावजूद नेता आपके पास है तब आप हार जाएं। बहरहाल कहते हैं कि कई बार गिरा फिर भी खड़ा हूं मैं, और कई बार टूटा फिर भी जुड़ा हूं मैं। और मेरे जख्म हार जीत मत देखो, देखो कि ये मैं कितना लड़ा हूं मैं। और समझौते जिंदगी बदल देती मगर लोग विचारों से लड़ा हूं मैं। और ईश्वर को महसूस करने के लिए हर बार सलीब पर चढ़ा हूं मैं। और मेरे जाने से बात न जाएगी, लहू की एक एक बूंद से खड़ा हूं मैं। और ब्रजेश जी कहा गया है कि इस रहीमन इस संसार में सबसे सुखी वकील, और जीत गए तो वाह वाह, हार गए तो अपील।
हम्म। बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सुनील।